हेलो स्टूडेंट, मैं शिवानी सोलन आपका welcome करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल SSC Bullet पर। आज हम इस सेशन के अंदर Cloze Test करने वाले हैं। Cloze Test बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके हर एग्जाम के अंदर ज़रूर आता है, चाहे वो प्री हो या फिर आपका मेंस हो। आप कोई भी वन डे एग्जाम दें, चाहे आप बैंकिंग का एग्जाम दें या फिर आप CDS NDA दें या फिर आप एसएससी का CHSL दें, CPO दें, स्टेनो दें, CGL दें या फिर MTS दें, हर एग्जाम के अंदर Cloze Test का क्वेश्चन ज़रूर आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Cloze Test बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो फर्स्ट टाइम सेशन देख रहे होंगे, तो Cloze Test क्या होता है मैं आप बच्चों को ज़रूर बताना चाहूँगी कि Cloze Test एक बच्चों एक इनकम्प्लीट पैराग्राफ होता है। Cloze Test जो होता है एक इनकम्प्लीट पैराग्राफ होता है। तो आप बच्चे ध्यान रखेंगे जितने भी इनकम्प्लीट पैराग्राफ हैं ब्लैंक फॉर्म में दिए होते हैं उनको इंग्लिश में Cloze Test बोलते हैं। अब डेफिनेटली पैराग्राफ इनकम्प्लीट है तो उसको आपको क्या बनाना है, कंप्लीट। कंप्लीट बनाने के लिए Cloze Test में सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत होती है वो आपके ग्रामर पार्ट की होती है। सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत होती है वो आपके ग्रामर पार्ट की होती है, ठीक है, क्योंकि आप देख भी सकते हैं, अभी मैं आज क्वेश्चंस भी कराऊंगी तो आप देख लेना Cloze Test के। आज हम CGL के ही क्वेश्चन करने वाले हैं। Cloze Test जो होगा वो बेसिकली CGL का ही होगा। तो आप बच्चे देखेंगे कि Cloze Test में सबसे ज़्यादा जो हमें ज़रूरत पड़ेगी वो ग्रामर की पड़ेगी और ग्रामर पार्ट हमारा स्ट्रांग होना चाहिए, क्योंकि अगर पांच क्वेश्चन आ रहे हैं तो तीन से चार क्वेश्चन डायरेक्टली आपके ग्रामर बेस्ड आते हैं। अगर तीन ग्रामर है तो दो वोकैब होंगे और अगर चार ग्रामर है तो एक वोकैब होगा। तो इसी तरह से रेशियो चलता है आपके Cloze Test के अंदर क्वेश्चंस का। स्टार्ट करते हैं सेशन को। फर्स्ट Cloze Test की बात करें, CGL मेंस का है बच्चों, जो उन्नीस उनतीस एक दो हजार बाईस में पूछा गया, उनतीस एक दो हजार बाईस में पूछा गया। बात हो रही है the child is the father of man. जो चाइल्ड है वो फादर है एक मैन का। Childhood is a dash of what one is going to be. Childhood क्या है? एक बॉन्ड है, एक फ्लाइट है, प्रॉमिस है या फिर कॉन्ट्रैक्ट है। सो, यहाँ पर बात करें अगर बॉन्ड की, तो दो लोगों के बीच में जो एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है बहुत अच्छी, that is bond. Contract समझते ही हो आप चीज़ों जब हो जाती हैं, ठीक है। और अगर मैं बात करूं फाइट की तो इसका मतलब होता है कोई भी केस, कोई भी सिचुएशन। तो यहाँ पर चाइल्डहुड जो है वो एक क्या है आपका, एक प्रॉमिस है। चाइल्डहुड क्या है आपका, एक प्रॉमिस है। You can easily eliminate remaining options, bond, flight. After that अगर हम बात करें, उसने बोला है कि ऑफ what, जिसमें क्या होता है कि one is going to be, कोई भी एक क्या होने जा रहा है कि when one dash maturity, अब वो क्या करेगा, सिक्योर्स करेगा, कंप्लीट्स करेगा, स्कोर्स करेगा या फिर अटेन्स करेगा। तो वहां पर अगर हम बात करते हैं सिक्योर, जैसे अभी आप बच्चे तैयारी कर रहे हो, तैयारी कर कर सिलेक्शन लेना चाहते हो, जॉब करना चाहते हो, क्यों? क्योंकि आपको नौकरी चाहिए अपना फ्यूचर सिक्योर करने की। तो यहाँ पर मैच्योरिटी को वो सिक्योर नहीं कर रहा है। कंप्लीट, जैसे अभी आप पढ़ रहे हो तो आप सिलेबस कंप्लीट करोगे अपना, स्कोर होता है जैसे आप पढ़ रहे हो, अच्छा नंबर लेकर आओगे, स्कोर करोगे, that is attain. यानी कि अटेन का मतलब होता है जो चीज आपको प्राप्त होती है, तो उसके अंदर क्या वो प्राप्त होता है, हर एक को मैच्योरिटी प्राप्त होती है, ठीक है, मैच्योरिटी प्राप्त होती है। नेक्स्ट आते हैं, the natural instincts of a man are dash in his childhood. जो नेचुरल वो चीजें होती हैं वो क्या होती हैं, डिस्ट्रीब्यूट होंगी, कंट्रीब्यूट होंगी, डिस्पोज्ड होंगी या डिटरमाइंड होंगी। तो वहाँ पर जो नेचुरल चीजें होती हैं मैन के अंदर वो क्या होंगी, that is determined. क्या होंगी, डिटरमाइंड। डिस्ट्रीब्यूट चीजों को बांटना, कंट्रीब्यूट जो आप सहयोग करते हो, जैसे गरीब लोगों की हेल्प करने में सहयोग करते हो चीजों को, एंड डिस्पोज का मतलब समझते हो जब कोई चीज कहीं ना कहीं बायस्ड होती है, एक और चल रही है, ठीक है। So we can easily eliminate remaining all options. So answer option क्या होगा, डिटरमाइन, निश्चित कर लिया है उस चीज को। आफ्टर that point क्या आता है, in his childhood time modifies them. Time क्या उनको मॉडिफाई करता है, but can not dash them. Time उन सबको मॉडिफाई तो करता है बट उन सबको नहीं कर सकता क्या, फिनिश, डिलीट, कैंसिल या एफएस। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पर फिनिश, डिलीट एंड कैंसिल तीनों का मतलब एक ही होता है, यानी कि जब आप चीज़ों को ख़त्म कर रहे हो, डिस्ट्रॉय कर रहे हो, डिलीट करके भी ख़त्म कर रहे हो, फिनिश करके भी ख़त्म कर रहे हो और कैंसिल करके। So we can easily eliminate remaining three options. तो बचता क्या है हमारा थर्ड ऑप्शन, और इसका मतलब होता है किसी भी चीज़ को नष्ट करना, किसी भी चीज़ को नष्ट करना। उसका मतलब है हटाना, फिनिश कर दिया हटा दिया, डिलीट कर दिया हटा लिया, कैंसिल कर दिया हटा दिया, और इसको बोलते हैं हमारा नष्ट करना, किसी भी चीज़ को नष्ट करना, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, उसने बोला है कि history contains numerous examples of great man who gave dash of their future when they were children. History में, हिस्ट्री ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं हिस्ट्री के अंदर जिन लोगों ने, महान लोगों ने अपने फ्यूचर में, ठीक है, क्या किया है, प्रिपरेशंस की हैं, इंडिकेशंस दी हैं, सजेशंस दी हैं या फिर एस्टिमेशंस दी हैं। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ प्रिपरेशन की, जो तैयारी होती है, तो तैयारी नहीं होगी। तो ग्रेट मैन ने अपने फ्यूचर के लिए उनको क्या दिया है, that is indication, indicate किया है, इंडिकेट किया है, क्योंकि सजेशंस वही एडवाइजेस वाला केस जो सभी के लिए, एंड एस्टिमेशन जो आप चीज़ों को एज्यूम करते हो। तो यहाँ पर we can easily eliminate remaining two options. Next आते हैं, अब उसने बोला है आफ्टर दैट कि of their future when they were children. A child's mind is dash and flexible. जो चाइल्ड का, जो बच्चे का दिमाग होता है वो क्या होता है और फ्लेक्सिबल होता है, मतलब जो जल्दी से इधर उधर आराम से जैसा चाहो आप उसको उस तरह से अपना मॉडिफाई कर लो। ऑब्स्टिनेट होता है, रेजिड होता है, सेंसिबल होता है या इम्प्रेशनेबल होता है। तो अब आपको ध्यान रखना है यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, ये वो लोग होते हैं जो स्टबर्न टाइप के होते हैं, जिद्दी टाइप के लोग होते हैं, ठीक है, जिनको स्टबर्न बोलते हैं। ऑब्स्टिनेट का मतलब होता है कहीं ना कहीं जो कठोर, वही कठोर ये भी है, जिद्दी है भाई, कुछ भी कह लो नहीं समझते। ऑब्स्टिनेट भी वही होते हैं जिद्दी टाइप के। ये कठोर है, कठोर भी वही होगा ना जो जिद्दी है, बस जो कह दिया बस वही, किसी की नहीं सुननी। सेम ऑब्स्टिनेट का केस होता है। सेंसिबल जो बहुत जल्दी इमोशनल भी हो जाते हैं, सेंसिबल होते हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। So we can easily eliminate remaining three options. तो आंसर ऑप्शन क्या आएगा, दैट इज इम्प्रेशनेबल। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट उसने बोला है the mould be receives before his clay dash become dash becomes his permanent mark. अब वो क्या करेगा, रिफाइंस करेगा। रिफाइन मतलब समझते हो, जो चीज आपकी फाइन है, प्योर है, कॉन्ट्रैक्ट्स या फिर हार्डन्स। तो उस साउल की, जब सॉल की बात की जाएगी तो जो जिद्दी होंगे, जो साउल की बात की जाएगी, सॉल क्या होगी, हार्डन्स होगी। साउल, सॉल क्या होगी, हार्डन्स होगी, यानी कहीं ना कहीं हम हार्ड की बात कर रहे हैं। इसका मतलब होता है जब हम बात करते हैं जो लोग चीज़ों को बहुत जल्दबाजी में करते हैं, बहुत जल्दबाजी दिखाते हैं हर चीज़ को करने की, ठीक है, हड़बड़ी जिसको बोलते हैं। So we can easily eliminate remaining three options. Next आते हैं, नेक्स्ट उसने बोला है यहाँ पे, अगर मैं नेक्स्ट की बात करूं, the values and standards of dash which will determine his life as a man. ये जो वैल्यूज हैं, ये जो उसने स्टैंडर्ड हैं उसके, वो सब निश्चित करते हैं उसके लाइफ को एज अ मैन, ठीक है। एटीट्यूड को, मैनिपुलेशन को, कंडक्ट को या फिर टैक्टिक्स। टैक्टिक्स होती हैं किसी भी काम को करने की तकनीकें, ठीक है, tricks. एटीट्यूड जो आपके अंदर होता है, होना भी चाहिए, एंड मैनिपुलेशन जो अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को घुमा लें, ठीक है, और कंडक्ट जो आपका बिहेवियर। तो यहाँ पर हम लोग क्या यूज करेंगे, तो it is a case of conduct, ठीक है। मैन के अंदर अपने आप चाइल्डहुड से होता है लाइफ को निश्चित करने का, दैट इज कंडक्ट। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट की बात करें, उसने बोला है अगर हम बच्चों नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट में देखो यहाँ पे पॉइंट क्या आता है कि अब उसने बोला the values of standards of, ठीक है, which will determine his life as a man. As a man क्या करेगी चाइल्डहुड इटसेल्फ में, तो एज अ मैन क्या कर रहा है, आर डेवलप्ड कर रहा है, is developing कर रहा है, डेवलप्स कर रहा है या हैज डेवलप्ड कर रहा है। तो अब आपको यहाँ, यहाँ पे याद रखना है कि वो अपने आप डिटरमाइंड नहीं हो रहा, वो अपने आप डिटरमाइंड नहीं हो रहा, वहाँ पर करने वाला कोई और है, और जब करने वाला कोई और है तो उस केस में आपको हमेशा यूज करना होता है इज आर एम के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। हम वैल्यूज एंड स्टैंडर्ड्स की बात कर रहे हैं, वैल्यूज एंड स्टैंडर्ड की बात कर रहे हैं which will, uh, determine his life as a man are developed, are developed, ठीक है। जब भी केस पैसिव वॉइस का होगा तो वहाँ पर इज आर एम के साथ आप यूज करेंगे वर्ब की थर्ड फॉर्म। हम इज डेवलपिंग एक्टिव में यूज करते हैं, डेवलप्स एंड हैज डेवलप्ड का यूज नहीं होगा। नेक्स्ट आते हैं, अब there may be certain dash of course a bright morning may end in storm. अब इस केस में हम रिजेक्शन की बात करेंगे, कंसेशंस की बात करेंगे, एक्सेप्शंस की बात करेंगे, एजम्पशंस की बात करेंगे। तो जब चीज़ों को क्या किया जाता है उसको छोड़कर, तो यानी कि वह बोल रहा है देयर मे बी सर्टेन, कुछ ऐसे भी केसेस हो सकते हैं उन सबको छोड़कर कोर्स, तो अ ब्राइट मॉर्निंग में एंड इन स्टॉर्म की एक जो ब्राइट मॉर्निंग है शायद वो एंड हो जाए एक स्टॉर्म में, ठीक है। सो यहाँ पर हम आंसर ऑप्शन क्या होगा हमारा, थर्ड, दैट इज एग्जेम्पशंस, ठीक है। So exemptions is the correct answer option. Next cloze test की बात करते हैं, अगेन सीजीएल मेंस का है, 29/1/2022 में पूछा गया है। नेचर हैज बीन सफरिंग, ठीक है, for hundreds of year but the problem did not, but the problem did not dash serious proportion so long as the damage. अब did not की बात हो रही है तो did not के साथ हम रिसीव लिखेंगे, ग्रास्प लिखेंगे, बिकम लिखेंगे, एज्यूम लिखेंगे। एज्यूम का मतलब होता है किसी चीज को इमेजिन करना, रिसीव प्राप्त करना, ग्रास्पिंग पावर बहुत अच्छी है, पकड़ बहुत अच्छी है, बिकम बनना। तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे नेचर की, और जो प्रॉब्लम है वो नहीं हो पा रही है सीरियस प्रोपोर्शन में, क्या नहीं हो पा रही, एज्यूम नहीं हो पा रही, प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहे हम लोग उसको। आफ्टर that क्या आ रहा है यहाँ पे पॉइंट कि serious proportion so long as the damage was, damage क्या है, काउंटेबल है, कंटेनेबल है, क्रेडिबल है या फिर अटेनेबल है। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पर हम लोग क्या यूज करेंगे, कंटेनेबल, ठीक है। सो जो प्रोपोर्शन है सो लॉन्ग उस डैमेज के अंदर वो सब चीज़ों को क्या कर रहा है, कंटेन कर रहा है। And after that and not beyond self repair, these limits were crossed with, ये जो लिमिट्स हैं ये आपकी क्रॉस हो रही हैं, किस तरह से क्रॉस हो रही हैं, ये बहुत ही शानदार तरीके से क्रॉस हो रही हैं क्योंकि इसमें टेक्नोलॉजिकल जो है चीज़ें ब्रेक थ्रू के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पर कॉमन प्लेस या हैबिचुअल नहीं हो सकता जब हम बात कर रहे हैं लिमिट्स की, तो यहाँ पर we can easily eliminate remaining option. तो यहाँ पर इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा शानदार, यानी कि जब चीज़ कोई बहुत ज़्यादा क्या है, शानदार है, that is शानदार, बिल्कुल भव्य जिसे कह सकते हो उसको बोलते हैं हमारा। चलिएगा नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट की बात करें बच्चों, यहाँ पे उसने बोला कि, अ, accomplished, uh, during the recent years, the developed nations, the developed nations dash benefited most from these were the first two dash. जो developed nations हैं, whose, whom, who या फिर which. अब यहाँ पे ध्यान रखना है हम नेशंस की बात कर रहे हैं, who का यूज पर्सन के लिए होता है सब्जेक्टिव फॉर्म में, और whom का यूज भी पर्सन के लिए होता है ऑब्जेक्टिव फॉर्म में, और whose का भी यूज पर्सन के लिए होता है पॉसेसिव फॉर्म में, या फिर एनिमल के लिए भी होता है पॉसेसिव फॉर्म में, एनिमल्स के लिए भी होता है पॉसेसिव फॉर्म में, ठीक है। अब यहाँ पर हम जब नेशन की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर सब्जेक्टिव थिंग्स या फिर एनिमल्स के लिए हम यूज करते हैं विच। तो नेशंस के लिए हम लोग क्या लिखेंगे, which. Which benefited most from these were, these were the first to dash the environmental diseases bred by advanced technology. वो क्या कर रहे हैं, इंटरैक्ट कर रहे हैं या फिर एनकाउंटर कर रहे हैं, ड्राइव कर रहे हैं या फिर अंडरगो कर रहे हैं। तो इस केस में आपको ध्यान रखना है हम क्या यूज़ करेंगे, क्योंकि बेनिफिटेड हो रहा है उन सब चीज़ों से एक एडवांस टेक्नोलॉजी को यूज़ कर कर, तो उन सबको क्या कर रहे हैं वो एनकाउंटर करने का काम कर रहे हैं। इंट्रैक्शन होता है तो इंट्रैक्शन से इंट्रैक्ट बना हुआ है, और किसी भी चीज़ से जैसे वर्ड होता है कहाँ से लिया आपने उसको, कहाँ से ड्राइव करा, तो that is drive. और अंडरगो किसी भी प्रोसेस में जाने के लिए यूज़ किया जाता है अंडरगो। तो यहाँ पर आंसर ऑप्शन क्या होगा, एनकाउंटर। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक SSC Bullet को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी बच्चे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर क्लास का आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप रेगुलर क्लासेस अटेंड कर सकें। बाकी बैक टू बैक एग्जाम्स है, लग के तैयारी करो। SSC Bullet हर तरह से आपको सपोर्ट कर रहा है और हमेशा करेगा, ठीक है। और लाइव क्लास ज़रूर लिया करो आप सभी स्टूडेंट्स। मंडे टू फ्राइडे आपकी 4:15 टू 5 रहती है आपकी लाइव क्लास, तो उसको रेगुलर आप अटेंड करो सभी स्टूडेंट्स। बाकी, अ, जिन स्टूडेंट्स को सेशन अच्छा लगता है तो उसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दिया करो आप सभी बच्चे। और आज के लिए इतना रखें। So thank you student for the session.